नमस्कार, live चौबीस पर आपके साथ मैं हूं शिवानी ठाकुर। संसद में विपक्ष के लाए गए अविश्वास प्रस्ताव पर कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद को संबोधित किया। अपने लंबे संबोधन में उन्होंने अपनी उपलब्धियां गिनवाने से लेकर कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों पर भी जमकर बरसे। कभी कांग्रेस को आड़े हाथों लिया तो कभी अधीर रंजन पर व्यंग कसा। प्रधानमंत्री ने इंडिया गठबंधन पर भी विपक्ष को आड़े हाथों लिया। हालांकि संबोधन के शुरुआत से लेकर काफी समय बीत जाने तक जब वो मणिपुर की बात करने के बजाय अपनी नीतियों और योजनाओं का बखान करते रहे और विपक्ष को हर मोर्चे पर घेरते रहे, विपक्ष के नेताओं ने संसद से वॉकआउट किया, जिसके बाद प्रधानमंत्री ने मणिपुर की बात की। अपने लंबे संबोधन में उन्होंने उनतीस बार मणिपुर का जिक्र किया। पीएम मोदी ने कहा कि मैं मणिपुर के लोगों, माता, भाइयों, बहनों से कहना चाहता हूं कि देश आपके साथ है, ये सदन आपके साथ है। हम सब मिलकर इस चुनौती का समाधान निकालेंगे। मणिपुर विकास की राह पर आगे बढ़ेगा। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि मणिपुर में अदालत का फैसला आया, अब उनके पक्ष विपक्ष में जो परिस्थितियां बनी उसमें हिंसा का दौर शुरू हुआ। महिलाओं के साथ गंभीर अपराध हुए और ये अपराध अक्षम है और दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाने के लिए केंद्र और राज्य सरकार कोशिश कर रही है। जिस तरह से प्रयास चल रहे हैं, करीबी भविष्य में शांति का सूरज जरूर उगेगा। पीएम ने कहा कि दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाने के लिए राज्य और केंद्र दोनों ही सरकारें हर संभव कोशिश कर रही है। मैं लोगों को आश्वस्त करना चाहता हूं कि आने वाले समय में मणिपुर में शांति बहाल होगी। मैं मणिपुर की महिलाओं और बेटियों से, मणिपुर के लोगों से कहना चाहता हूं कि देश आपके साथ है। पीएम मोदी ने विपक्षी गठबंधन पर हमला करते हुए कहा कि आपने एन डी ए भी चुरा लिया, इंडिया के भी टुकड़े कर दिए। I dot N dot D dot I dot A. U P I को लगता है कि देश के नाम का इस्तेमाल करके अपनी विश्वसनीयता बढ़ाई जा सकती है, लेकिन कांग्रेस के सहयोगी दल कांग्रेस के अटूट साथी तमिलनाडु सरकार में एक मंत्री दो दिन पहले ही कहा है, इंडिया उनके लिए कोई मायने नहीं रखता। उनके मुताबिक तमिलनाडु तो भारत में है ही नहीं। आज मैं गर्व के साथ कहना चाहता हूं कि तमिलनाडु वो प्रदेश है जहां हमेशा देशभक्ति की धाराएं निकली है, जिस राज्य ने हमें राजा दिए हैं, कामराज दिए हैं, एन जी आर कलाम दिए हैं। आज तमिलनाडु से ये स्वर सुनाई दे रहे हैं। पीएम मोदी ने कहा कि कांग्रेस की पहचान से जुड़ी कोई चीज उनकी अपनी नहीं है। चुनाव चिन्ह से लेकर सब कुछ कांग्रेस अपना होने का केवल दावा करती है और वो सब किसी और से लिया हुआ है।
अपनी कमियों को ढकने के लिए चुनाव चिन्ह और विचारों को भी चुरा लिया। फिर भी बदलाव हुए हैं। उनमें पार्टी का घमंड ही दिखता है। ये भी दिखता है कि दो हज़ार चौदह से वो किस तरह से डिनायल के मोड में है। प्रधानमंत्री ने कहा कि कांग्रेस पार्टी के संस्थापक ए ओ ह्यूम भी एक विदेशी थे। उन्नीस सौ बीस में भारत के स्वतंत्रता संग्राम को एक नई ऊर्जा मिली और देश ने उस ध्वज को अपना लिया। कांग्रेस ने उस ध्वज की ताकत देखते हुए उसे भी अपना लिया। वोटरों को बुलाने के लिए गांधी का नाम भी चुरा लिया। कांग्रेस को भारत के सामर्थ्य पर भरोसा नहीं है। पीएम मोदी ने कहा कि देश का विश्वास मैं शब्दों में भी प्रकट करना चाहता हूं। देश का ये विश्वास है कि जब दो हज़ार अट्ठाईस में आप सब अविश्वास प्रस्ताव लेकर आएंगे तो ये देश पहले तीन में होगा। ये देश का विश्वास है। पीएम ने कहा कि कांग्रेस पार्टी और उनके दोस्तों का इतिहास रहा है कि उन्हें भारत पर, भारत के सामर्थ्य पर कभी भरोसा नहीं रहा। ये विश्वास किस पर करते थे? पाकिस्तान सीमा पर हमला करता था, हमारे यहाँ दिन रात आतंकी भेजे जाते थे और उसके बाद पाकिस्तान हाथ ऊपर करके मुकर जाता था। पीएम मोदी ने कहा कि इनका पाकिस्तान से ऐसा प्रेम था, वो तुरंत पाकिस्तान की बातों पर विश्वास कर लेते थे। पाकिस्तान कहता था कि आतंकी हमले होते रहेंगे और बातचीत भी होती रहेगी। कश्मीर आतंकवाद की आग में दिन रात सुलग रहा था, जलता था, लेकिन कांग्रेस सरकार कश्मीर के लोगों पर विश्वास नहीं कर रही थी। कांग्रेस पर निशाना साधते हुए प्रधानमंत्री ने साफ कहा कि कांग्रेस के पास न नीति है, न नियत है, न वैश्विक अर्थव्यवस्था की समझ है। प्रधानमंत्री ने अधीर रंजन को भी एक बार फिर से निशाने पर लिया है। पीएम ने अधीर रंजन पर निशाना साधते हुए कहा कि अधीर रंजन को उनकी पार्टी ने बोलने का मौका नहीं दिया। पीएम मोदी ने अमित शाह का जिक्र करते हुए कहा कि आपने इन्हें मौका दिया। पीएम मोदी ने कहा कि गुड़ का गोबर कैसे करना है, इसमें अधीर रंजन माहिर हैं। उन्होंने कहा कि मैं नहीं जानता आपकी मजबूरी क्या है, क्यों अधीर बाबू को दरकिनार कर दिया गया। पीएम ने कहा कि कांग्रेस बार बार उनका अपमान करती है, कभी चुनाव के नाम पर अस्थायी रूप से फ्लोर लीडर हट से हटा देती है। पीएम ने कहा कि हम अधीर बाबू के प्रति अपनी पूरी संवेदना व्यक्त करते हैं। अपने लंबे संबोधन में प्रधानमंत्री ने विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव को अपने लिए शुभ बताया। उन्होंने कहा कि अविश्वास प्रस्ताव हमारे लिए शुभ होता है। भगवान बहुत दयालु हैं, भगवान की मर्जी होती है कि वो किसी ना किसी के माध्यम से अपनी इच्छा की पूर्ति करता है, किसी ना किसी को माध्यम बनाता है। मैं इसे भगवान का आशीर्वाद मानता हूं कि ईश्वर ने विपक्ष को सुझाया और वो ये प्रस्ताव लेकर आए। उन्होंने कहा कि दो हज़ार अठारह में भी ये ईश्वर का ही आदेश था जब विपक्ष के मेरे साथी अविश्वास प्रस्ताव लेकर आए थे। उस समय भी मैंने कहा था अविश्वास प्रस्ताव हमारी सरकार का फ्लोर टेस्ट नहीं है, बल्कि ये उन्हीं का फ्लोर टेस्ट है, और हुआ भी वही था। जब मतदान हुआ तो विपक्ष के पास जितने वोट थे उतने वोट भी वो जमा नहीं कर पाए थे। पीएम मोदी ने कहा कि इतना ही नहीं, हम सब जनता के पास गए तो जनता ने पूरी ताकत के साथ चुनाव में एन डी ए को भी ज्यादा सीटें दी और भाजपा को भी।